नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं Kajol Narayan. शुरुआत करेंगे Khabar Dopahar की। भारत की साइखोम मीराबाई चानू ने भारत के लिए Tokyo Olympic दो हज़ार इक्कीस में पहला मेडल जीत लिया है। मीराबाई चानू ने उनचास किलोग्राम महिला वर्ग के वेट लिफ्टिंग इवेंट में रजत पदक अपने नाम कर लिया है। मीराबाई चानू ने स्नैच में सतासी किलो जबकि क्लीन एंड जर्क में एक सौ पंद्रह किलोग्राम वजन का भार उठाया है। इसी के साथ उन्होंने कुल दो सौ दो किलोग्राम का भार उठाया। बता दें कि चानू से पहले सिडनी ओलंपिक दो हज़ार बीस कर्णम मल्लेश्वरी ने वेट लिफ्टिंग में भारत को कांस्य पदक दिलाया था। कर्णम मल्लेश्वरी ने उस वक्त कुल दो सौ चालीस किलोग्राम भार उठाया था। वो स्नैच श्रेणी में एक सौ दस किलोग्राम और क्लीन एंड जर्क में एक सौ तीस किलोग्राम भार उठाते हुए ओलंपिक कांस्य पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी थी। और ये जो सिल्वर मेडल मिला है भारत को टोक्यो ओलंपिक्स में, वो इक्कीस साल बाद मिला है। यानी ये कहा जा सकता है कि भारत को पहला पदक मिला और बहुत बड़ी उपलब्धि भी मिली है। तो टोक्यो ओलंपिक्स की शुरुआत हो चुकी है और जिसमें भारत ने अपना पहला पदक जीता है। महिला वेट लिफ्टिंग में चानू ने ये पदक भारत को दिलाया है, जो कि सिल्वर मेडल है। इक्कीस साल बाद आखिरकार भारत को Tokyo Olympics दो हज़ार इक्कीस में सिल्वर मेडल मिला। साइखोम मीराबाई चानू को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खूब बधाई दी है। वहीं uttar pradesh के नोएडा की दादरी विधानसभा में कांग्रेस घर घर तक गंगा जल पहुंचाएगी। शनिवार को युवा कांग्रेस के पदाधिकारी ने प्रेस वार्ता कर इसकी जानकारी दी है और बताया कि वो लोग दादरी विधानसभा में हर गांव और सेक्टर के हर घर तक गंगा जल पहुंचाएंगे। उन्होंने बताया कि सावन के पहले दिन से ही इस गंगा जल संकल्प यात्रा की शुरुआत की जाएगी। आपको बता दें कि गंगा जल के साथ साथ कांग्रेसी कार्यकर्ताओं के पास एक संकल्प पत्र भी होगा, जिसे पढ़कर कार्यकर्ता लोगों को सुनाएंगे और घर घर में गंगा जल और संकल्प पत्र देंगे। इसको लेकर युवा कांग्रेस के राष्ट्रीय सचिव दीपक चोटीवाला ने ग्रेटर नोएडा के प्रेस क्लब में एक वार्ता भी की है। प्रेस वार्ता में विधानसभा स्तरीय गंगा जल संकल्प यात्रा के बारे में विस्तार से बताते हुए दीपक भारती चोटीवाला ने कहा है कि यात्रा दादरी विधानसभा के सभी गांवों, सेक्टर्स को कवर करेगी। इस यात्रा के दौरान गंगा जल की बोतल के साथ एक संकल्प पत्र भी आम लोगों तक दिया जाएगा। इस यात्रा को उद्देश्य न सिर्फ कांग्रेस पार्टी के लिए स्थानीय स्तर पर राजनीति का दायरा बढ़ाना है, बल्कि सामाजिक रूप से भी युवाओं को कांग्रेस की विचारधारा से जोड़ना है, जिससे आने वाले विधानसभा चुनाव में कांग्रेस पार्टी को बढ़त मिल सके। दो महीने तक चलने वाली गंगा जल संकल्प यात्रा के दौरान एक लाख लोगों तक पहुंचने का लक्ष्य तय किया गया है। लेकिन कांग्रेस के सामने ये बहुत देरी की बात है, क्योंकि विधानसभा चुनावों का वक्त जो है बेहद कम रह गया है। ऐसे में अब धरातल पर कांग्रेस उतरी है, घर घर तक पहुंच रही है। ये जो अब हो रहा है ये बहुत पहले ही हो जाना चाहिए था, तो उससे कांग्रेस को शायद फायदा हो सकता है। लेकिन कांग्रेस ये कहती हुई नजर आती है कि अब वो पूरी तरह से अलर्ट है, धरातल पर है, बूथ स्तर तक पहुंच रही है, गांव तक, जिलों तक, सेक्टरों तक पहुंच रही है और लोगों को अपना संकल्प पत्र बांटने की तैयारी कर रही है।
लखनऊ में आदरणीय प्रियंका जी का प्रवास था पीछे तीन दिन का, तो उन्होंने निर्देशित किया सब हम सभी कार्यकर्ताओं को कि पुराने कांग्रेसियों के साथ साथ हमें नए साथियों को जोड़ना है अपने परिवार की, कांग्रेस परिवार की विचारधारा से। तो हम लोगों ने एक यूनिक कार्यक्रम, हमारे प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय उमेश यादव जी यहाँ बैठे हैं, तो एक यूनिक हमने कार्यक्रम तय किया है, डिजाइन किया है, गंगाजल संकल्प यात्रा। गंगाजल संकल्प यात्रा के माध्यम से हम दादरी विधानसभा के लगभग एक लाख हाउस होल्ड तक ये गंगाजल उनको देंगे। और ये संकल्प पत्र जो हमने तैयार किया है, जिसमें हमने सात वचन, सात बातें, सात संकल्प लिए हैं, जिनको हम लोग हम लोगों के बीच में लेकर के जाएंगे और प्रयास करेंगे कि पार्टी की विचारधारा से ज्यादा से ज्यादा लोगों को हम लोग जोड़ें, हमारा सामाजिक दायरा भी बढ़े और हमारा राजनीतिक दायरा भी बढ़े। और जब हम लोग चुनाव में जाएं तो हम लोग एक स्पष्ट विचार के साथ, स्पष्ट विजन के साथ जाएं, ताकि पार्टी को लाभ हो। और गौतम बुद्ध नगर का जहां तक दादरी विधानसभा का सवाल है, तो हमारा प्रयास ये है कि हम जब चुनाव लड़ने के लिए हम यहाँ से जाएं तो हम लोग ऐसा चुनाव लड़ें कि हम लोग एक मैसेज दे पाएं दिल्ली से लेकर के लखनऊ तक कि uttar pradesh का जो एंट्रेंस है और वहां जो हमारे युवा कांग्रेस के साथी हैं वो उतनी मजबूत स्थिति में है कि वो किसी भी सत्ता सत्ता आ, को वो वो टक्कर दे सकते हैं, मुकाबला उनका कर सकते हैं। तो मजबूती से हमारा ये संकल्प है, इस संकल्प यात्रा के माध्यम से कि न सिर्फ हम लोग कांग्रेस पार्टी को मजबूत करेंगे, बल्कि कांग्रेस पार्टी का जो सामाजिक दायरा है उसको भी हम लोग बढ़ाने का काम करेंगे।
महाराष्ट्र के कई इलाकों में पिछले दो दिनों में भारी बारिश के कहर के बीच राहत और बचाव का काम तेजी से किया जा रहा है। बारिश से बने हालात और भूस्खलन की वजह से राज्य में अब तक एक सौ उनतीस लोगों की जान जा चुकी है। इस बीच महाराष्ट्र के पुणे मंडल में भारी बारिश और नदियों के उफान पर होने के चलते चौरासी हजार से ज्यादा लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया गया है। जिन लोगों को सुरक्षित स्थानों पर ले जाया गया उनमें चालीस हजार से ज्यादा लोग कोल्हापुर जिले के हैं। अधिकारियों के मुताबिक कोल्हापुर शहर के पास पंचगंगा नदी साल दो हजार उन्नीस में आई बाढ़ के स्तर से भी ऊपर बह रही है। पुणे और कोल्हापुर के साथ ही मंडल में सांगली और सतारा जिले भी आते हैं।
सतारा भारी बारिश और भूस्खलन की घटनाओं से बुरी तरह से प्रभावित है। राज्य आपदा प्रबंधन विभाग के एक वरिष्ठ अधिकारी के मुताबिक मृतकों में से अड़तीस लोगों की मौत तटीय रायगढ़ जिले में भूस्खलन होने से हुई है। इस बीच देश के मौसम विज्ञान विभाग I am D ने शुक्रवार शाम सतारा जिले के लिए नया रेड अलर्ट भी जारी कर अगले चौबीस घंटों में जिले के पर्वतीय घाट इलाके में भारी बारिश होने का पूर्वानुमान लगाया है, जहां भूस्खलन के बाद करीब तीस लोग लापता हैं। वहीं पुलिस ने बताया कि शुक्रवार सुबह कोल्हापुर जिले में एक बस के एक नदी में बहने से ठीक उस पर सवार आठ नेपाली श्रमिकों समेत ग्यारह लोगों को बचा लिया गया है। तो महाराष्ट्र में कुदरत का कहर लगातार बरकरार है। महाराष्ट्र के कई जिलों में लगातार कहर बनकर बारिश जो है वो बरसती हुई नजर आ रही है, जिससे कई नदियां उफान पर है। यहाँ पर हजारों लोग काफी ज्यादा प्रभावित हुए हैं। हजारों लोग ऐसे हैं जिन्हें सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया जा रहा है। कई लोग अब भी लापता हैं। कई जगह पर भूस्खलन की जो घटनाएं हैं वो लगातार सामने आ रही हैं, जिसमें कई लोगों की जान जा चुकी है। वहीं दो हज़ार इक्कीस में बारिश की वजह से महाराष्ट्र में एक सौ उनतीस से ज्यादा लोगों की जान चली गई है और लगातार यह आंकड़ा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। वहीं जो बड़े शहर है वहां पर भी हालात बद से बदतर होते हुए नजर आ रहे हैं। सड़कें पूरी तरह से नदियों में तब्दील हो गई हैं, पेड़ टूट कर गिर रहे हैं। वहीं जो आशियाने हैं लोगों के वो पूरी तरह से धराशायी हो चुके हैं। तो महाराष्ट्र की तस्वीरें आप देख रहे हैं, पूरी तरह से सड़कें सैलाब में तब्दील होती हुई नजर आ रही हैं। आम जन काफी ज्यादा प्रभावित हैं। जो निचले इलाके हैं वहां पर तो बुरा हाल है। लोग नई जगह पर नए आशियाने ढूंढते हुए नजर आ रहे हैं। राहत और बचाव का काम भी तेजी के साथ किया जा रहा है ताकि जल्द से जल्द लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया जा सके, क्योंकि मौसम विभाग ये कह चुका है कि आने वाले समय में भी महाराष्ट्र में तेज बारिश होने के पूरे पूरे आसार हैं। मुंबई में व्यापारी राज कुंद्रा और उनके I T प्रमुख रियान थ्रोप को एक मजिस्ट्रेट ने सत्ताईस जुलाई तक पुलिस हिरासत में रखने का फैसला सुना दिया है। वहीं क्राइम ब्रांच के अधिकारियों के राज कुंद्रा और उनकी पत्नी और बॉलीवुड अभिनेत्री शिल्पा शेट्टी के जुहू स्थित आवास पर पहुंचने के बाद भी काफी ड्रामा देखने को मिला। उन्होंने कथित तौर पर शिल्पा शेट्टी से सवाल किया कि क्या उन्हें अश्लील फिल्मों के निर्माण में अपने पति की कथित संलिप्तता के बारे में कोई जानकारी थी। हालांकि क्राइम ब्रांच ने अपने अधिकारियों द्वारा कुंद्रा शेट्टी के घर के दौरे पर कोई बयान नहीं दिया, लेकिन सूत्रों ने कहा है कि उनका मानना है कि कुंद्रा द्वारा कथित तौर पर पोर्नोग्राफी से कमाए धन का इस्तेमाल ऑनलाइन सट्टेबाजी के लिए किया गया था। माना यह भी जा रहा है कि क्राइम ब्रांच पैसे के लेन देन की जांच भी कर रही है। शिल्पा शेट्टी का बयान दर्ज करने और मामले से संबंधित दस्तावेज इकट्ठा करने के बाद क्राइम ब्रांच के अधिकारी राज कुंद्रा को वापस जेल ले गए। दरअसल मुंबई पुलिस क्राइम ब्रांच की टीम शुक्रवार को राज कुंद्रा को लेकर शिल्पा शेट्टी के घर पर छापे मारने और पूछताछ करने गई थी। वहीं शुक्रवार को उनके घर पर हुई गतिविधियों के संबंध में दंपति या उनके वकीलों की ओर से कोई बयान सामने नहीं आया है। मुंबई पुलिस ने अब तक राज कुंद्रा सहित दस लोगों को पॉर्न फिल्मों के निर्माण में अधिक संलिप्तता और उन्हें मोबाइल ऐप के माध्यम से प्रसारित करने के आरोप में गिरफ्तार किया है। इस साल फरवरी में मुंबई पुलिस की अपराध शाखा में यह मामला दर्ज किया गया था, लेकिन छानबीन लगातार जारी थी और गिरफ्तारी अब हो पाई है। हालांकि ये भी जानकारी मिल रही है कि क्राइम ब्रांच के साथ साथ अब इस पूरे मामले में ई डी भी जांच करेगी और जल्द ही राज कुंद्रा से मुलाकात ई डी कर सकती है। इसमें शिल्पा शेट्टी का नाम भी शामिल हो रहा है कि शिल्पा शेट्टी से भी ई डी कई तरह के सवाल कर सकती है। कल क्राइम ब्रांच ने सवाल किए, हालांकि वो सवाल क्या थे, उनके जवाब क्या मिले हैं, इसका कोई भी अभी जवाब सामने नहीं आ पाया है। लेकिन ये तय है कि राज कुंद्रा की मुश्किलें खत्म नहीं होने वाली हैं। भारत में शनिवार को कोरोना वायरस महामारी के उनचास हजार से ज्यादा नए मामले सामने आए हैं, जबकि पाँच सौ से ज्यादा नई मौतें दर्ज की गई हैं। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने इसकी जानकारी दी। देश में अब सक्रिय मामलों की संख्या चार लाख से ज्यादा है और इसी के साथ अब तक कुल चार लाख बीस हजार सोलह लोगों की मौत भी हो चुकी है। सरकार के मुताबिक बीते चौबीस घंटों में अस्पतालों और स्वास्थ्य केंद्रों से कुल पैंतीस हजार से ज्यादा लोग डिस्चार्ज हुए हैं और इसी के साथ अब तक ठीक हो चुके लोगों की संख्या तीन करोड़ पांच लाख तीन हजार एक सौ छियासठ तक पहुंच गई है। देश में बीते पैंतालीस दिनों से संक्रमितों की संख्या एक लाख की संख्या से कम बनी हुई है। स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक भारत में पिछले चौबीस घंटों में बयालीस लाख सड़सठ हजार सात सौ निन्यानवे लोगों को वैक्सीन की खुराक दी गई है। आपको ये भी बता दें कि अब तक देश में कुल बयालीस करोड़ अठहत्तर लाख बयासी हजार दो सौ इकसठ लोगों में कोविड वैक्सीन के टीके दिए गए हैं। वहीं तेईस जुलाई तक जांचे गए नमूनों की संख्या पैंतालीस करोड़ तक पहुंच गई है, जिनमें से सोलह करोड़ से ज्यादा नमूने शुक्रवार को जांच करने के लिए भेजे गए हैं। जम्मू कश्मीर के बांदीपोरा जिले में शनिवार को आतंकवादियों और सुरक्षा बलों के बीच जारी मुठभेड़ में दो अज्ञात आतंकवादी मार गिराए गए हैं। अधिकारियों ने इस बात की जानकारी दी है। पुलिस का कहना है कि बांदीपुर मुठभेड़ में दो अज्ञात आतंकी मारे गए हैं।
ऑपरेशन अभी भी जारी है। आपको बता दें कि इलाके में आतंकियों की मौजूदगी के बारे में मिली एक विशेष जानकारी के आधार पर पुलिस और सेना की एक संयुक्त टीम ने पहले इलाके को घेरा। इसके बाद एक तलाशी अभियान की शुरुआत की। इसी दौरान आतंकियों की मौजूदगी वाले जगह पर सुरक्षा बलों के पहुंचते ही आतंकवादी उन पर ताबड़तोड़ गोलियां चलाने लग गए थे, जिसके बाद सुरक्षा बलों ने दो आतंकियों को मार गिराया है। आपको बता दें कि बीते कई दिनों से जम्मू कश्मीर यानी कि घाटी में आतंकी गतिविधि लगातार देखी जा रही है। कई आतंकियों की सुरक्षा बलों और पुलिस के बीच मुठभेड़ भी हुई है, जिसमें कई आतंकी मारे भी गए हैं। लेकिन लगातार जो आतंकी है वो घाटी में घुसपैठ करने की कोशिश कर रहे हैं। आसपास के कई इलाके ऐसे हैं जहां पर कई आतंकियों के घुसने की सूचना मिली थी, जिसके बाद पूरी सुरक्षा एजेंसियां अलर्ट हो गई थी। पुलिस भी लगातार अलर्ट थी और एक संयुक्त ऑपरेशन के साथ दो अज्ञात आतंकी मार गिराए गए हैं। तो बड़ी सफलता यहां पर लगी है। सुरक्षा बलों ने दो आतंकी मार गिराए। हालांकि ये आतंकी किस संगठन से जुड़े हैं इसका कोई भी अभी पता नहीं चल पाया है, कोई खुलासा नहीं हो पाया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को सभी को धम्मचक्र प्रवर्तन दिवस और आषाढ़ पूर्णिमा की शुभकामनाएं देते हुए कहा है कि आज हम गुरु पूर्णिमा भी मनाते हैं और आज यही दिन भगवान बुद्ध ने बुद्धत्व की प्राप्ति के बाद अपना पहला ज्ञान संसार को दिया था। हमारे यहाँ कहा गया है, जहाँ ज्ञान है वहीं पूर्णता है, वहीं पूर्णिमा है। और जब उपदेश करने वाले स्वयं बुद्ध हो तो स्वाभाविक है कि ये ज्ञान संसार के कल्याण का पर्याय बन जाता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने संबोधन में कहा, आज कोरोना महामारी के रूप में मानवता के सामने वैसा ही संकट है जब भगवान बुद्ध हमारे लिए और भी प्रासंगिक हो जाते हैं। बुद्ध के मार्ग पर चलकर ही बड़ी से बड़ी चुनौती का सामना हम कैसे कर सकते हैं, भारत ने ये करके दिखाया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आगे कहते हैं कि त्याग और दीक्षा से तपे बुद्ध जब बोलते हैं तो केवल शब्द ही नहीं निकलते बल्कि धम्म चक्र का प्रवर्तन होता है। इसलिए तब उन्होंने केवल पांच शिष्यों को उपदेश दिया था, लेकिन आज पूरी दुनिया में उन शब्दों के अनुयायी हैं, बुद्ध में आस्था रखने वाले लोग हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि सारनाथ में भगवान बुद्ध ने पूरे जीवन का, पूरे ज्ञान का सूत्र हमें बताया था। उन्होंने दुख के बारे में बताया, दुख के कारण के बारे में बताया, यह आश्वासन दिया कि दुखों से जीता जा सकता है और इस जीत का रास्ता भी बताया। भगवान बुद्ध ने हमें जीवन के लिए अष्टांग सूत्र और आठ मंत्र भी दिए हैं। वो आगे कहते हैं कि बुद्ध के समग्र विचार को लेकर आज दुनिया के देश भी एक दूसरे का हाथ थामे रहे हैं, एक दूसरे की ताकत बन गए हैं। इस दिशा में इंटरनेशनल बुद्धिस्ट कन्फेडरेशन का क्रिया विथ प्रेयर इनिशिएटिव ये भी बहुत प्रासंगिक हुआ है। तो आज गुरु पूर्णिमा है, जिसको लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज देश के नाम ये संबोधन दिया है और पी एम ने सभी को इसकी शुभकामनाएं भी दी हैं।
भारत में पेट्रोल डीजल के दाम अब तक के सबसे उच्चतम स्तर पर हैं। इसी वजह से थोक महंगाई दर में भी लगातार वृद्धि हो रही है। इसी को लेकर विपक्ष सरकार पर काफी हावी है। संसद में काफी ड्रामा, काफी हंगामा रोजाना देखने के लिए मिल रहा है। वहीं आर्थिक मोर्चे पर भारत के पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने अब चिंता व्यक्त की है और ऐसा पहली बार नहीं है। दो हज़ार बीस में भी उन्होंने चिंता जाहिर की थी, उससे पहले भी वो अर्थव्यवस्था को लेकर चिंता जाहिर करते रहते हैं। उन्होंने कहा है कि देश के लिए आगे की राह उन्नीस सौ इक्यानवे के आर्थिक संकट से भी ज्यादा चुनौतीपूर्ण है और देश को सभी भारतीयों के लिए सम्मानजनक जीवन सुनिश्चित करने के लिए अपनी प्राथमिकताओं को फिर से जांचना होगा। उन्होंने आगे कहा है कि देश में अर्थव्यवस्था के लिहाज से काफी मुश्किल वक्त आने वाला है। मनमोहन सिंह ने उन्नीस सौ इक्यानवे के ऐतिहासिक बजट के तीस साल पूरे होने पर अपनी ये बात रखी है। उन्होंने कोरोना महामारी के बाद पैदा हुए आर्थिक संकट पर चिंता व्यक्त करते हुए कहा है कि उन्नीस सौ इक्यानवे में तीस साल पहले कांग्रेस पार्टी ने भारत की अर्थव्यवस्था के महत्वपूर्ण सुधारों की शुरुआत की थी और देश की आर्थिक नीति के लिए एक नया मार्ग प्रशस्त किया था। पिछले तीन दशकों के दौरान विभिन्न सरकारों ने इस मार्ग का अनुसरण किया और देश की अर्थव्यवस्था तीन हजार अरब डॉलर की हो गई और ये दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में से एक है। अपने बयान में मनमोहन सिंह ने कहा है कि सबसे महत्वपूर्ण बात है कि इन तीस सालों में करीब तीस करोड़ भारतीय नागरिक गरीबी को मात दे चुके हैं, लाखों करोड़ों नौकरियों के मौके बने हैं। सुधारों की प्रक्रिया आगे बढ़ने से स्वतंत्र उपक्रमों की भावना शुरू हुई, जिसका परिणाम ये है कि भारत में कई विश्व स्तरीय कंपनियां अस्तित्व में आई और भारत कई क्षेत्रों में वैश्विक ताकत बनकर उभर रहा है। उन्होंने कहा है कि वो सौभाग्यशाली हैं कि उन्होंने कांग्रेस में कई साथियों के साथ मिलकर सुधारों की इस प्रक्रिया में भूमिका निभाई है। इससे उनको काफी खुशी और गर्व की अनुभूति होती है। आगे कहते हैं कि पिछले तीन दशकों में हमारे देश ने शानदार आर्थिक प्रगति की, लेकिन कोविड के कारण हुई तबाही और करोड़ों नौकरियां जाने से वो बहुत ज्यादा दुखी हैं। पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह का कहना है कि उन्नीस सौ इक्यानवे के आर्थिक संकट के मुकाबले आज देश के सामने आगे की राह और ज्यादा कठिन है और सभी भारतीयों का सम्मानजनक जीवन सुनिश्चित करने के लिए भारत को अपनी प्राथमिकताएं को दुरुस्त करना होगा। आर्थिक उदारीकरण की तीसवीं वर्षगांठ के मौके पर एक बयान के जरिए मनमोहन सिंह ने आर्थिक सुधारों का उल्लेख करने से लेकर कोरोना महामारी के कारण देश में हुई तबाही, लाखों भारतीयों की मौत और आजीविका छीनने को लेकर गहरा दुख जताया है। साथ ही साथ आगे के लिए चेता दिया है, आगाह कर दिया है कि जो उन्नीस सौ इक्यानवे में आर्थिक संकट आया था उससे भी बड़ा संकट कोरोना काल में आया है भारत के लिए। पिछले कई सालों से भारत लगातार उन्नति कर रहा है, भारत की अर्थव्यवस्था मजबूत हो रही है, लेकिन कोरोना काल में भारत की अर्थव्यवस्था पर काफी ज्यादा प्रभाव पड़ा है। ऐसे में अभी से ही हमें सारी तैयारी करनी होगी, वरना आने वाले समय में कई तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है।
वहीं भारी बारिश के बीच महाराष्ट्र समेत तो देश के कई जगहों से भूस्खलन की खबरें सामने आ रही हैं। शुक्रवार को इसी तरह की घटना का शिकार कर्नाटक मंगलूर से मुंबई जा रही एक ट्रेन हो गई। घटना का एक वीडियो भी सामने आया है। वहीं देश के पश्चिमी और उत्तरी इलाकों में हुए भूस्खलन में सैकड़ों लोगों के फंसे होने की आशंका जताई जा रही है। तस्वीरें आप देख सकते हैं, तस्वीरें भयावह हैं, लेकिन इन्हें दिखाना जरूरी है कि ये जो प्राकृतिक आपदा है कितना कहर बरपा रही है। ये पूरी जो ट्रेन है भूस्खलन की जद में आ गई। इसके अलावा कई जिलों में लगातार बाढ़ की स्थिति भी बनी हुई है। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार ट्रेन के पटरी से उतरने की घटना दूधसागर सोनोलिम स्टेशन पर हुई। वहीं स्थानीय रिपोर्ट्स में ट्रेन की पहचान शून्य एक एक तीन चार Mangalore junction C S T terminal express special के रूप में हुई है। खास बात यह है कि विशिष्ट नदी के उफान पर होने के चलते ट्रेन का रास्ता मणगांव लौंडा मिराज होते हुए बदल गया। हालांकि अच्छी खबर यह है कि घटना में कोई जान हानि नहीं हुई है। ट्रेन के प्रभावित कोच में सवार यात्रियों को वापस कुलेम भेजा गया। दूधसागर और सोनेलिम स्टेशन के बीच और कंजरजोल दूधसागर स्टेशन के बीच दक्षिण पश्चिमी रेलवे के हुबली डिवीजन के घाट सेक्शन की दो जगहों पर भूस्खलन की घटनाएं देखने के लिए मिली हैं, जो आप तस्वीरों में भी देख सकते हैं। राज्य में भारी बारिश के चलते हुए हादसों में सैकड़ों लोगों की जान, जान जाने की खबर है। प्रभावित क्षेत्रों में राहत कार्य तेजी के साथ किया जा रहा है। इसके अलावा Hazrat Nizamuddin Vasco da Gama express special train भी प्रभावित होने वाली गाड़ियों में शामिल बताई जा रही है। बुधवार को दिल्ली से शुरू हुई ट्रेन को लौंडा और वास्को ड गामा के बीच आंशिक रूप से रद्द कर दिया गया। साथ ही train number Vasco da Gama Howrah express special और Vasco da Gama Tirupati express special और Vasco da Gama Tirupati Hyderabad express special को भी कैंसिल किया गया था, क्योंकि लगातार भूस्खलन की घटनाएं, बाढ़ बारिश की घटनाएं बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। तो ऐसे में ये ट्रेन हादसे का शिकार हुई। लेकिन यहाँ राहत की बात यह है कि एक भी यात्री यहाँ पर घायल नहीं हुआ है। दिल्ली के उपराज्यपाल अनिल बैजल ने एक नोटिफिकेशन जारी कर दिल्ली पुलिस कमिश्नर को अठारह अक्टूबर तक राष्ट्रीय सुरक्षा कानून एन एस ए के तहत किसी को भी हिरासत में लेने का अधिकार दिया है। यह आदेश स्वतंत्रता दिवस से पहले और ऐसे समय में आया है जब केंद्र के तीन कृषि कानूनों के खिलाफ किसान सेंट्रल दिल्ली के जंतर मंतर पर किसान संसद का आयोजन कर रहे हैं। दिल्ली पुलिस ने कहा है कि यह नियमित आदेश है और सामान्य तौर पर इसे जारी किया जाता है। वहीं पुलिस सूत्रों ने बताया कि एन एस ए के तहत अधिकारी किसी व्यक्ति को महीनों तक एहतियातन हिरासत में रख सकते हैं और अगर उन्हें लगता है कि वो व्यक्ति देश की सुरक्षा तथा कानून व्यवस्था के लिए खतरा है तो भी उसे बख्शा नहीं जा सकता।
तो एल जी ने हिरासत में लेने का अधिकार दिया है, एन एस ए लगाने का अधिकार दिया है। ये बड़ी जानकारी इस वक्त दिल्ली से मिल रही है, जहां पर दिल्ली पुलिस कमिश्नर अब और ज्यादा पावरफुल बनने की कगार पर जा रहे हैं। हालांकि ये मौका इसलिए दिया गया है क्योंकि स्वतंत्रता दिवस बेहद करीब है। वहीं किसान जो है, किसान संसद लगान के कवायद काफी ज्यादा तेज कर चुके हैं। जम्मू कश्मीर के पुंछ जिले में लाइन कंट्रोल एल ओ सी के पास कृष्णा घाटी सेक्टर में सेना के एक जवान गलती से बारूदी सुरंग पर कदम रखने के कारण शहीद हो गए। सेना ने बताया कि तेईस जुलाई की रात सिपाही कमलदेव वैद्य पुंछ जिले के कृष्णा घाटी सेक्टर में ऑपरेशनल ड्यूटी पर थे। ड्यूटी के दौरान चलते समय सिपाही कमलदेव वैद्य एक दुर्घटनावश खदान विस्फोट में गंभीर रूप से घायल हो गए थे। उन्हें तुरंत नजदीकी चिकित्सा केंद्र ले जाया गया, लेकिन बाद में इलाज के दौरान वो शहीद हो गए। सत्ताईस वर्षीय सिपाही कमलदेव वैद्य हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर जिले के घुमारवीं गांव के रहने वाले थे। सेना ने कहा कि सिपाही कमलदेव वैद्य एक बहादुर, अत्यधिक प्रेरित और ईमानदार सैनिक थे। सर्वोच्च बलिदान और कर्तव्य के प्रति समर्पण के लिए राष्ट्र हमेशा उनका ऋणी रहेगा। तो बारूदी सुरंग पर कदम रखने से जवान की शहादत हो गई है। पुंछ के कृष्णा घाटी सेक्टर में यह हादसा हुआ। सुप्रीम कोर्ट ने शुक्रवार को कहा कि वन भूमि पर किसी भी अनधिकृत निर्माण, चाहे वो फार्म हाउस हो, इसकी अनुमति नहीं दी जा सकती। अदालत ने फरीदाबाद नगर निगम को खोरी गांव के पास अरावली वन भूमि पर अतिक्रमण हटाने के लिए चार और सप्ताह का समय दे दिया है। वहीं नागरिक निकाय ने अदालत को सूचित किया है कि लगभग आधे क्षेत्र पर अनधिकृत संरचनाओं को पहले ही हटा दिया गया। नगर निगम का प्रतिनिधित्व करने वाले वकील ने न्यायमूर्ति ए एम खालीवल और दिनेश महेश्वरी ने बताया कि अब तक एक सौ पचास एकड़ में से चौहत्तर एकड़ जमीन खाली कराई जा चुकी है। जैसा कि कुछ याचिकाकर्ताओं का प्रतिनिधित्व करने वाले वरिष्ठ अधिवक्ता कॉलिन गोंजस्लिव ने पुनर्वास के मुद्दों का हवाला दिया। नगर निगम की एक मसौदा नीति के मद्देनजर पीठ ने जवाब दिया है कि लोग शनिवार तक इस मुद्दे पर अपने सुझाव नगर आयुक्त के साथ साझा कर सकते हैं। पीठ ने कहा है कि नीति को प्राधिकरण द्वारा इकतीस जुलाई तक अधिसूचित किया जाना चाहिए और अगर याचिकाकर्ता इसे स्वीकार नहीं कर पाते तो वे इसे चुनौती दे सकते हैं। इस मौके पर गोंजाल्विस ने एक आई ए एस अधिकारी द्वारा एक आर टी आई आवेदन का हवाला दिया और कहा कि जवाब में वन भूमि पर फार्म हाउस और होटल सहित संरचनाओं की एक विस्तृत सूची दी गई। इस पर अदालत ने स्पष्ट किया है कि वन भूमि पर किसी भी अवैध ढांचे, चाहे झुग्गी हो या फार्म हाउस, की अनुमति नहीं दी जाएगी। सभी को बिना किसी भेद के हटाया जाना चाहिए। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा का शनिवार को गोवा के दो दिवसीय दौरे पर गोवा पहुंचने का कार्यक्रम है। राज्य भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष सदानंद शेठ तनवड़े के अनुसार जे पी नड्डा के आगामी राज्य विधानसभा चुनावों पर नजर रखने के लिए बैठकों की एक श्रृंखला की अध्यक्षता करने की उम्मीद है, जो दो हज़ार बाईस की शुरुआत में प्रस्तावित है। सदानंद सेठ तनवड़े ने कहा है कि जे पी नड्डा चौबीस से पच्चीस जुलाई तक गोवा के दो दिवसीय दौरे पर रहेंगे। वो शनिवार दोपहर गोवा पहुंचेंगे और रविवार शाम को वहां से रवाना होंगे। गोवा में वो विधायकों, मंत्रियों, पदाधिकारियों और राज्य कोर कमेटी के साथ बैठक में भाग भी लेंगे। इसके साथ ही जे पी नड्डा राज्य के एक टीकाकरण केंद्र का भी दौरा करेंगे। हाल के दिनों में पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष का राज्य का ये पहला दौरा है। नड्डा के दौरे की तैयारियों का जायजा लेने के लिए पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव सी टी रवि भी शुक्रवार की देर रात गोवा पहुंच गए। uttar pradesh में आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर बीजेपी ने बड़ा फैसला किया है। जानकारी के मुताबिक चुनाव को लेकर बीजेपी ने बड़ी योजना तैयार की है। सूत्रों की माने तो बीजेपी अपने सभी दिग्गजों को मैदान में उतारेगी। यही नहीं, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी विधानसभा चुनाव लड़ेंगे। इसके अलावा राज्य के दोनों डिप्टी सी एम केशव प्रसाद मौर्य और दिनेश शर्मा भी चुनाव लड़ेंगे। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अभी विधान परिषद के सदस्य हैं। वहीं प्रदेश बीजेपी के अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह, महेंद्र सिंह जैसे बड़े नेता भी चुनावी मैदान में उतर सकते हैं। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक बीजेपी आलाकमान ने ये निर्देश दिए हैं। बीजेपी uttar pradesh विधानसभा चुनावों की तैयारियों में जुट गई है। इससे पहले बीजेपी ने प्रदेश भर में जिला कार्य समिति की बैठक का आयोजन किया। कार्य समिति में साफ किया गया है कि सेवा कार्यों से ही uttar pradesh उत्तम और अग्रणी प्रदेश बना है। लखनऊ में हुई बैठक में संगठन महामंत्री सुनील बंसल ने कहा कि विशेष अभियान चलाकर और घर घर संपर्क करते हुए पार्टी की योजनाओं, विचारधाराओं से अवगत कराते हुए लोगों को ज्यादा से ज्यादा जोड़ना है। बंसल ने इस दौरे का कहा कि जनसंघ की शुरुआत कभी पांच सदस्यों की टीम के साथ हुई थी, जो आज विश्व की सबसे बड़ी इकाई बनकर रही है। और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।